नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले केंद्रीय मंत्री प्रहलाद सिंह के द्वारा एक बयान आया जिसमें उन्होंने कहा कि बहुत ही जल्द हम population control bill या लॉ लाने वाले हैं, जिसके बाद बहुत सारे एप्रीहेंशंस, बहुत सारी इश्यूज या बातें शुरू हुई। आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं population control law के बारे में, उससे संबंधित जो संवैधानिक बातें हैं उनका संज्ञान लेंगे और साथ में ऐसा कोई लॉ लाने के जो लीगल चैलेंजेस हैं वो क्या है, कानूनी क्या-क्या चैलेंजेस इस पर आ सकते हैं, इन सभी के बारे में बात करेंगे। साथ में जानने की कोशिश करेंगे कितनी बार ये लॉ पास करने के लिए संसद तक पहुंचा है, इसके अलावा population control करने की आवश्यकता क्यों है ये भी बात करेंगे और साथ में देखेंगे कि वैश्विक स्तर पर अलग-अलग देशों ने इसके लिए क्या-क्या स्टेप्स लिए हैं। चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की। सबसे पहले जानते हैं population control law के बारे में। Before getting into the law, देखिए फैक्ट है, इंडिया की जो फिलहाल की पॉपुलेशन है वो है मोर देन 1.4 बिलियन। 1.4 बिलियन पॉपुलेशन है हमारी अभी, जिससे हम विश्व के दूसरे सबसे बड़े जनसंख्या वाला देश बन जाते हैं। वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू के अनुसार अगर हमने समय रहते, अब समय मतलब क्या रहते, हम बहुत जल्दी यानी कि 2030 तक चाइना को ओवरकम कर जाएंगे। अभी विश्व में सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला जो कंट्री है वो है चाइना नंबर वन पर और इंडिया है नंबर टू पर। लेकिन 2030 तक आते आते इंडिया नंबर वन हो जाएगा। We will supersede China in population. Population control bill ऐसा नहीं है कि कभी लाया नहीं गया, 2019 में इसको पेश किया गया, लेकिन 2022 में इसको विड्रॉ भी कर लिया गया। कुछ मौलिक या कुछ बेसिक समस्याएं थी। क्या था बेसिकली बिल, क्या कहता है बिल? प्रपोज करता है two child policy per couple, दो बच्चे होने चाहिए पर कपल के, ये बिल की बात बात है। इसके साथ साथ इसको और ज्यादा लोगों तक पहुंचाने के लिए इसको इंसेंटिवाइज किया गया ताकि लोग इसको अडॉप्ट करें थ्रू एजुकेशन बेनिफिट, शिक्षा संबंधित सुविधाएं देकर, फ्री हेल्थ केयर की बात करके, बेटर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करने की बात करके, होम लोन्स, टैक्स कट्स, ये सारे इंसेंटिव्स भी इसके साथ ऐड किए गए। लेकिन कुछ समस्याएं थी जिसकी वजह से ये पारित नहीं हो पाया, जिसके बारे में सेशन के आगे हम बात करेंगे। बिफोर we move forward, ये छोटा सा इंट्रोडक्शन है मेरा। This is my Telegram channel जहां आप मुझसे जुड़ सकते हैं। आप मेरे स्पेशल क्लास और प्लस कोर्स में भी जुड़ सकते हैं विद the code NDLIVE10। दोस्तों प्लस क्लासेस बिल्कुल फ्री होती हैं, एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ ये कोड लगता है। Timings are 9:30 AM।
Unacademy से जुड़ना है तो क्यों जुड़ना है, क्या कारण है? देखिए, वाइडेस्ट चॉइस ऑफ educators है, प्रिंटेड कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स आपको मिलते हैं, flexibility to change your course है, end to end preparation, live mentorship, unlimited views on lectures, कितनी भी बार आप रिकॉर्डेड सेशंस देख सकते हैं, कोई इसमें सीमा नहीं है। Dedicated doubt solving, daily answer writing practice, इसके साथ साथ the result speak for itself. Unacademy ने अनाउंस किया मेंस मेंटोरशिप प्रोग्राम भी 2022 के एस्पिरेंट्स के लिए, जिसमें आपको मिल रहा है एक महीने का एक्सटेंशन। आपको सिर्फ ये क्यूआर कोड स्कैन करना है, क्लिक करना है एनरोल पर, अपने डिटेल्स प्रोवाइड करके इसका बेनिफिट लेना है। प्राइस हाइक होने वाला है, 8 June is the date that has come. 8 जून के बाद प्राइस बढ़ जाएगा। अभी जाइए एनरोल कीजिए with the code NDLIVE10। चलिए, before we understand the law that has come, उसमें क्या समस्याएं थी उसके बारे में जाने, आवश्यकता क्यों है population control की, why do we need this population control, what is the requirement, need क्या है। देखिए, बिल्कुल सही बात है कि जो लोग होते हैं वही मीन्स होते हैं और वही एंड्स होते हैं ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट। किसी भी आर्थिक विकास के लिए लोगों की आवश्यकता होती है, वही उसके साधन होते हैं और वही उसके मीन्स एंड एंड, है ना, वही डिटरमाइन करते हैं कितना आर्थिक विकास है। ये कह सकते हैं कि जो लोग हैं, जो जनसंख्या है, जो जनता है, वो एसेट होती है किसी भी कंट्री की, लेकिन excess of everything is harmful. कोई भी चीज जब सीमा से परे हो जाएगी तो वो हानिकारक हो जाएगी। So is with the population, जहां एक तरफ वो यस एसेट है, वहीं अगर वो ओवर प्रोपोर्शन है तो वो हानिकारक है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, these are not all the points but these are some very very important point, जैसे कि कैपिटल फॉर्मेशन कम हो जाता है बहुत ज्यादा पॉपुलेशन की वजह से। क्यों? अगर मैं भारत की बात करूं तो हमारी 35% जनसंख्या ऐसी है जो 14 साल से कम उम्र के लोग हैं, बच्चे हैं, तो वो क्या बनाते हैं? They are unproductive consumers. तो कैपिटल फॉर्मेशन कम होगा। अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी, ना केवल ज्यादा लोग होंगे, ज्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना पड़ेगा, संसाधन सीमित है, नहीं हो पाएगा। इसके साथ साथ दो प्रमुख समस्याएं जैसे कि disguise unemployment, disguise unemployment in rural areas. क्या होता है डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट? डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट वो होता है कि जब एक ही खेत को जोतने के लिए, उस खेत में काम करने के लिए एक व्यक्ति सफिशिएंट है, उतनी ही उपज आएगी, लेकिन एक फैमिली में चार लोग हैं, उनके पास कोई काम नहीं है, तो चारों लोग उसी खेत में हैं, उसी खेत में काम करें, तो basically in their heads they are working, they are employed, वो खेती कर रहे हैं, लेकिन उपज उतनी की उतनी है, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं आया, तो डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट। इसके साथ साथ open unemployment in urban areas, साफ दिखता है बेरोजगारी। ये स्टैंडर्ड हॉलमार्क्स है किसी भी डेवलपिंग कंट्री के लाइक इंडिया। ये बहुत बड़ी समस्या है डेवलपिंग नेशंस के लिए। पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट होगा, कैपिटल फॉर्मेशन नहीं होगा, तो इट विल रिजल्ट इनटू गरीबी, बेरोजगारी, क्योंकि equitable distribution of income and inequalities बढ़ जाएंगी, सीमा नहीं होगी, वो बढ़ती चली जाएंगी, गैप बढ़ता चला जाएगा। Social problems, illiteracy is one of them. इसके साथ साथ ये बहुत सारी और भी सोशल प्रॉब्लम्स का जड़ होती है, जैसे कि अब ठीक है माइग्रेशन शुरू हो जाएगा, लोगों के पास सीमित जमीन है, ठीक है भाई बच्चे ज्यादा हैं, वो कोशिश करेंगे बाहर जाएं, शहरों की तरफ जाएंगे नौकरी की तलाश में, रोजगार की तलाश में। ऐसे में रोजगार सीमित है, शहरों में भी जगह सीमित है, तो उससे क्या होगा? जब लोग गांव से शहरों की तरफ जाएंगे, it will cause in creation of slum areas, क्योंकि sufficient resources, sufficient money, sufficient employment नहीं है, तो झुग्गियां बढ़ेंगी। इसके बाद लोग बहुत अनहाइजीनिक कंडीशंस में, सर्कमस्टांसेस में रहने पर मजबूर हो जाते हैं। तो ये कुछ समस्याएं हैं जिसकी वजह से हमें आवश्यकता है population control की इस समय। इसके बारे में हमारा संविधान क्या कहता है? वैसे तो आर्टिकल 22 ऑफ 1969 declaration on social progress and development के अनुसार, जिसको यूएन असेंबली ने भी अडॉप्ट किया है, ये कहता है कि भाई किसी भी कपल का ये अधिकार है, ये उनकी जिम्मेदारी है या ये उनकी चॉइस है कि वो फ्रीली चूज कर सकते हैं, रिस्पॉन्सिबली चूज कर सकते हैं कितने बच्चे उनके होंगे, ये उनकी चॉइस है, ये उनकी राइट है, ठीक है। इसी के साथ साथ अ राइट टू रिप्रोडक्शन, ये हमारे हमारे संविधान में कहीं पर इसके बारे में एक्सप्लिसिटली नहीं कहा गया है। राइट टू रिप्रोडक्शन के बारे में संविधान बात नहीं करता है एक्सप्लिसिटली, लेकिन ये आर्टिकल 21 के परव्यू में आता है। Article 21, right to life and personal liberty, personal choice, that is a hindrance again, क्योंकि अगर हम ऐसा कर रहे हैं, ऐसा कोई लॉ लाएंगे तो वो इसको वायलेट कर रहा है। कोई भी पॉलिसी जो कंट्रोल करेगी या रेगुलेट करेगी नंबर ऑफ चिल्ड्रन को, कितने बच्चे होने चाहिए किसी कपल के, वो वायलेट करेगी फंडामेंटल राइट 21। इसके साथ साथ फंडामेंटल राइट 16 भी वायलेट करेगी। कैसे, उस पर भी अभी आते हैं। नाउ क्या चैलेंजेस देखने को मिले हैं? जितनी बार भी दिस टू चाइल्ड पॉलिसी अभी तक आजादी के बाद से 1947 से लेकर 2019 तक 35 बार इसको इंट्रोड्यूस किया जा चुका है पार्लियामेंट में, लेकिन ये पारित नहीं होता क्योंकि अगर ये इनैक्ट होगा तो इसमें ध्यान रखना पड़ेगा rights of the divorce couples, जो लोग अलग हो गए, ऐसे लोग जिनका डाइवोर्स हो गया है, उनके अधिकारों का भी संज्ञान में लेना पड़ेगा, और साथ ही इस्लामिक रिलीजन से संबंधित जो भी इस संबंध में जो भी बात की जाती है धर्म में, उसके बारे में भी बात करनी पड़ेगी, क्योंकि इससे पहले जब भी ये पॉलिसी या बिल लाया गया इन ये फीचर्स नहीं थे, इनके बारे में बात नहीं की गई है, इनका सही एक व्याख्या, सही उत्तर नहीं दिया गया, तो क्या हुआ, दे वर हेवीली क्रिटिसाइज्ड, जनता ने इनको एक्सेप्ट नहीं किया, इनको क्रिटिसाइज किया गया और ये पारित नहीं हो पाया और समय समय पर इसको विड्रॉ ही करना पड़ा। इस संदर्भ में केंद्र सरकार की तरफ से अभी कोई कानून नहीं बना है, बिल जाता है वापस आ जाता है। प्रहलाद जी ने जो बात भी की है, जो केंद्रीय मंत्री हैं, उन्होंने ये भी उन्होंने उन्होंने कहा है कि ये बिल लाना होगा या हम जल्दी ही लेकर आएंगे। लेकिन दो राज्य असम और यूपी इस संबंध में कानून बनाने के एक कदम आगे पहुंच चुके हैं। अगर मैं असम की बात करूं तो असम ने अपनी असम की असेंबली ने 2017 में पास कर दिया था population and women's empowerment policy of Assam, ये पास कर चुके हैं, जिसके अनुसार कोई भी कैंडिडेट, कोई भी व्यक्ति जिसके दो बच्चे हैं, केवल वही एलिजिबल होगा सरकारी नौकरी के लिए। I was telling you about violation of article 16, equality of opportunity in public employment, fundamental right 16 का उल्लंघन है, वायलेट कर रहा है इसको ये। एंड उसके अलावा कहा गया कि जो भी एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट एम्प्लॉइज है उनको भी डायरेक्ट किया जा, कहा जाएगा कि उनके भी दो बच्चे, टू फैमिली नॉर्म उनको फॉलो करना चाहिए, ये भी कहा गया। 2021 में इस 17 वाले बिल को या एक्ट को अमेंड किया गया और क्या कर दिया गया, the state policy was amended to make government jobs out of bound for people with more than two kids. जिनके दो बच्चों से ज्यादा बच्चे हैं उनके लिए सरकारी नौकरी नहीं होगी, ये भी संशोधन लाया गया 2021 में, ठीक है। वहीं दूसरी तरफ अगर उत्तर प्रदेश की बात करूं तो वहां का लॉ कमीशन लेकर आया एक प्रपोजल जिसमें कहा गया कि कोई भी व्यक्ति जिसके दो बच्चों से ज्यादा बच्चे हैं, दो से ज्यादा बच्चे हैं, उनको बाहर कर दिया जाएगा, गवर्नमेंट सब्सिडीज नहीं मिलेंगी उनको, सरकार जो सब्सिडी देती है वो उनको नहीं मिलेंगी। इसका ड्राफ्ट बिल अभी चल रहा है कंसिडरेशन में, अभी इसके बारे में पूरा इसको पारित नहीं किया गया, सिर्फ एक प्रपोजल है ये, ठीक है। तो ये दो राज्यों में एक कदम आगे बढ़ चुके हैं। यहां पर एक छोटा सा, नॉट छोटा सा इंसिडेंस, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, 1975 अगर मैं कंट्रोवर्सी की ही बात करूं population control को लेकर, इंटरनल इमरजेंसी, जब इंदिरा गांधी सरकार ने स्टेरिलाइजेशन कंपलसरी कर दिया था, लोग डॉक्टर के पास जा रहे हैं, डॉक्टर लोग, लोग राशन लेने जा रहे हैं, तो had to give the certificate of sterilization, जिसको, जिसका बहुत क्रिटिसिज्म हुआ। तो ये पहली बार ऐसा नहीं किया जा रहा है या ऐसा नहीं हो रहा है, इससे पहले भी काफी प्रयास इसको लेकर किए जा चुके हैं दोस्तों। ना इस बिल के प्रॉब्लम्स या नुकसान क्या हो सकते हैं? अगर सपोज करो ये लॉ आ जाता है तो इस लॉ के साइड इफेक्ट क्या होंगे जो कि नेगेटिव होंगे। सबसे पहला साइड इफेक्ट, क्योंकि हमारे देश में ये एक जनरल प्रथा है या एक जनरल डिजायर है to have a male child. अगर केवल दो बच्चों का नॉर्म आ गया, दो टू चाइल्ड पॉलिसी आ गई, तो इस ये एनकरेज करेगा सेक्स सिलेक्शन को बिफोर द बर्थ। अगर, uh, इट्स नॉट अ मेल तो क्या होगा? अनसेफ अबॉर्शन, क्योंकि दो ही बच्चे हैं, लड़की नहीं चाहिए लड़का चाहिए, तो अनसेफ अबॉर्शन की तरफ लोग जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा महिलाएं भी अपनी हेल्थ, अपनी, अ, जो भी उनकी हेल्थ है या जो भी उनकी स्थिति है, इलीगल प्रैक्टिसेस जो है अबॉर्शन जैसी, वो ऐसे ऑल्टरनेटिव पर चली जाएंगी, because again two child policy अगर ये लॉ बन जाता है तो ये भी एक समस्या होगी, मतलब महिलाओं की हेल्थ के साथ खिलवाड़ होने के भी चांसेस हैं अगर इसको सही तरीके से इंप्लीमेंट नहीं किया गया और सही तरीके से लोगों को जागरूक नहीं किया गया इस विषय में। इसी के बारे में बात करते हैं कि इसके अलावा क्या ऑल्टरनेट मेजर्स हो सकते हैं to control population in the country. जैसे कि जो मेजर्स लिए जा सकते हैं, इट कैन बी लिटरेसी, शिक्षा, अवेयरनेस, लोगों को शिक्षित करना, बच्चियों को शिक्षित करना, महिलाओं को शिक्षित करना, उनको बताना benefits of having a smaller family, benefits, the health benefits etcetera. शिक्षा से क्या होगा कि बहुत सारी, बहुत सारी मल्टीपल, इतना विशियस सर्कल है, इलिटरेसी, पॉवर्टी, पॉपुलेशन, जो इंटरडिपेंडेंट है। तो लिटरेसी को अगर हम बढ़ावा देंगे, सही मायने में लोगों को शिक्षित करेंगे तो कंट्रोल कर सकते हैं। एजुकेटिंग दी विमेन, महिला को शिक्षित करना, स्पेशली महिला को शिक्षित करना बहुत बहुत अनिवार्य होगा यहाँ पे। महिलाओं को बताना, बताना जरूरी है कि उनके हेल्थ के लिए ये कितना हानिकारक हो सकता है अबॉर्शन या इस तरह की चीजें। जैसा कि मैंने आपको कहा भी कि सही तरीके से जागरूकता के बाद ही ऐसा लॉ लाना या इंप्लीमेंट करना सही होगा। यूज ऑफ कॉन्ट्रासेप्टिव्स, कॉन्ट्रासेप्टिव्स का जो गर्भ निरोधक होते हैं उनका इस्तेमाल एनकरेज करना चाहिए सरकार को, ये इकोनॉमिकली अवेलेबल होना चाहिए, इसका जो टैबू है उसको रिमूव करने की जरूरत है, लोगों तक ये अवेयरनेस पहुंचानी जरूरी है।
स्प्रेडिंग अवेयरनेस, जागरूकता। जागरूकता कि पॉपुलेशन बहुत सारी चीजों का कारण है, जड़ है, जैसे कि इलिटरेसी, इलनेस, बीमारियाँ, मैलन्यूट्रिशन और इसके एडवर्स इफेक्ट हैं जो लोगों को पहुँचाने बताने जरूरी हैं, जिससे कि एक सही मायने में एक लॉजिकल रीजनिंग उनके दिमाग में जाए और वो इसको समझे और इस पर खुद से नियंत्रण लाने की कोशिश करें। बाकी कंट्रीज की अगर मैं बात करूँ, ये था इंडिया का। अगर विश्व स्तर पर हम बात करें तो अलग-अलग देशों ने इस पर प्रयास किया, जैसे कि चाइना। चाइना ने इस पर लीड ली by instituting a strict one child policy for families. ये अलग बात है कि 2016 में चाइना ने इसको रिवर्स करके टू चाइल्ड पॉलिसी कर दिया, ठीक है। वहीं कीनिया की बात करें तो यहाँ पर भी फैमिली प्लानिंग कैंपेन्स जोरों शोरों से चलाए गए। उनका उद्देश्य क्या था? उद्देश्य ये था कि जितने संसाधन है उसके अनुरूप ही जनसंख्या होनी चाहिए, ठीक है। रशिया की मैं बात करूँ तो रशिया इस समय एक पॉपुलेशन डिक्लाइन का स्टेज फेस, फेस कर रहा है for the reason of high mortality rates, जिसका रीजन क्या हो सकता है? ड्रग्स या अल्कोहल अब्यूज। तो ये स्थिति है विश्व में फिलहाल कुछ देशों की। यहाँ पे इंडोनेशिया भी है जिसने काफी प्रयास किए हैं, ऐसे बहुत सारे देश हैं। कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएँगे कि और कौन से देशों ने जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए प्रयास किए हैं, वो कौन से देश हैं, number one. Number two question is top five populous countries in the world. Top two हमें पता है, चाइना एंड इंडिया। उसके बाद नेक्स्ट थ्री आपको बतानी है, ठीक है। अगर आपको सेशन पसंद आया हो please don't forget to give the feedback in the comment section. अगर बहुत पसंद आया हो दोस्तों तो लिखिएगा NDLIVE10। CSE Assure दो साल के Subscription पर आपको Unacademy दे रहा है वन, वन ईयर का एक्सटेंशन दोस्तों। आइकॉनिक में आपको मिल जाते हैं बेहतरीन ऑफर्स। Subscription के लिए आपको platform पर जाना है, कोड मांगा जाएगा, कोड आपको अप्लाई करना है NDLIVE10 और लेना है अपना Subscription. प्राइजेस बढ़ने वाले हैं। ये कोड आप यूज करके, मेरा ND Live कोड आप यूज करके Subscription ले सकते हैं Unacademy के किसी भी कोर्स में। ईएमआई का ऑप्शन भी अवेलेबल है, loan facilities also there. Batches हमारे शुरू हो रहे हैं आठ जून और पंद्रह जून से, जिसमें Unacademy के सभी बेहतरीन टॉप एजुकेटर्स आपके सेशंस लेंगे। ऑप्शनल के छह टॉप ऑप्शनल्स भी हम शुरू कर रहे हैं पाँच जून से दोस्तों, अभी एनरोल कीजिए। That's it from my side. Don't forget to subscribe अगर आप पहली बार आए हैं तो hit the bell icon so that you get the notifications about our videos. Like and share करना बिल्कुल ना भूलें। पीडीएफ के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Telegram channel पर। That's it from my side. Don't forget to write the code NDLIVE10 if you really like the session. Thank you so much.